नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। शिवसेना के सांसद और प्रवक्ता संजय राउत को ईडी यानी कि प्रवर्तन निदेशालय ने देर रात गिरफ्तार कर लिया। उससे पहले उनसे लंबी पूछताछ हुई थी। पहले घर पे पूछताछ हुई थी, सुबह सात बजे से ही पूछताछ शुरू हो गई थी। उसके बाद शाम को उनको ईडी ऑफिस ले जाया गया, जहां देर रात उनको गिरफ्तार कर लिया गया। अब उन्हें पीएमएलए कोर्ट में पेश किया जाएगा, जहां ईडी उनकी हिरासत मांगेगी। साठ साल के राउत के खिलाफ यह कार्रवाई पात्रा चाल घोटाले के मामले में हुई है। उनके भाई सुनील राउत का आरोप है कि ये गिरफ्तारी गलत तरीके से हुई है। ईडी ऑफिस में उनसे शाम साढ़े पाँच बजे पूछताछ शुरू हुई। उनके भाई सुनील राउत ने कहा था कि सुबह करीब सात बजे बीस बाईस अधिकारी तलाशी वारंट लेकर संजय राउत के आवास पर पहुंचे, लेकिन उन्हें पात्रा चाल मामले से जुड़ा कोई दस्तावेज नहीं मिला। हालांकि दूसरी रिपोर्ट यह है कि संजय राउत के घर से ग्यारह लाख पचास हज़ार रुपये सीज किए गए हैं और इस पैसे का उनके पास कोई हिसाब नहीं मिला था। छः घंटे से ज़्यादा समय तक पूछताछ करने के बाद रात करीब बारह बजे ईडी ने संजय राउत को गिरफ्तार किया। आपको बता दें कि ये पूरा पात्रा चाल लैंड स्कैम करीब एक हज़ार चौंतीस करोड़ रुपए का बताया जा रहा है। इस मामले में संजय राउत के सहयोगी प्रवीण राउत की नौ करोड़ रुपए और संजय राउत की पत्नी वर्षा की दो करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त हो चुकी है। संजय राउत इस मामले में अपने को दोषी नहीं मान रहे हैं। ईडी ऑफिस पहुंचने के बाद उनके हैंडल से ट्वीट हुआ, आप उस व्यक्ति को नहीं हरा सकते जो कभी हार नहीं मानता, झुकेंगे नहीं, जय महाराष्ट्र, ऐसा कह करके उन्होंने ट्वीट किया। और जब ईडी उन्हें अपने ऑफिस ले जा रही थी तब भी जब वो घर से निकले थे तो कुछ इस तरीके से वहां जमा शिव सैनिकों को अपना गमछा दिखा रहे थे, मानो वो कह रहे हैं कि मैं डरने वाला नहीं हूं, मैं निर्दोष हूं। लेकिन जब ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है तो अब उनकी मुसीबतें बढ़ गई है, क्योंकि ये लड़ाई अब तो कानूनी हो गई है, लंबी चलेगी। अब समझिए कि क्या है पात्रा चाल स्कैम। साल 2007 में Maharashtra housing and development authority यानी म्हाडा ने चाल में रहने वाले परिवारों को अस्थायी घर देने के लिए फ्लैट बनाने की योजना शुरू की थी। यह काम गोरेगांव के सिद्धार्थनगर में होना था। पात्रा चाल के रीडेवलपमेंट का काम गुरु आशीष कंस्ट्रक्शन कंपनी को दिया गया। म्हाडा की सैंतालीस एकड़ की ज़मीन में छः सौ बहत्तर घर बने हैं। कंपनी को साढ़े तीन हज़ार फ्लैट बना करके देने थे। म्हाडा का प्लान था कि फ्लैट बनने के बाद जो ज़मीन बचेगी उसे बेच दिया जाएगा। हालांकि चौदह साल के बाद भी कंपनी ने यहाँ इतने फ्लैट नहीं बनाए जितने बनने थे। आरोप है कि गुरु आशीष कंस्ट्रक्शन कंपनी ने म्हाडा के साथ धोखाधड़ी की और बिना फ्लैट बनाए ही जमीन बिल्डरों को बेच दी। इससे उसे नौ सौ एक करोड़ रुपए से ज़्यादा का मुनाफा हुआ। आरोप है कि कंपनी ने बाद में दूसरा प्रोजेक्ट शुरू किया और खरीदारों से एक सौ चौंतीस करोड़ रुपए जुटा लिए। कंपनी ने गलत तरीके से एक हज़ार चौंतीस करोड़ रुपए की कमाई की और अपने सहयोगियों में राशि का बंटवारा किया। यह कंपनी एच डी I L की सिस्टर कंपनी है। प्रवीण राउत इसमें डायरेक्टर थे। साल 2018 में महाडा ने गुरु आशीष कंस्ट्रक्शन कंपनी के खिलाफ एफआईआर की और धोखाधड़ी का आरोप लगाया। ये मामला इकोनॉमिक ऑफेंस विंग को दिया गया। 2020 में प्रवीण राउत को गिरफ्तार किया गया, जो संजय राउत का करीबी निकला। प्रवीण राउत सारंग और राकेश बधावन के साथ कंपनी का डायरेक्टर है। बधावन भाई पीएमसी बैंक घोटाले के भी आरोपी है। प्रवीण राउत की गिरफ्तारी के बाद सुजीत पाटकर नाम के शख्स के ठिकानों पर छापेमारी हुई। यहां मिले दस्तावेजों से पता चला कि प्रवीण राउत की पत्नी ने संजय राउत की पत्नी वर्षा राउत को कर्ज दिया था। पचपन लाख रुपए कर्ज लेकर वर्षा राउत ने दादर में फ्लैट खरीदा था। सुजीत पाटकर का लिंक भी संजय राउत से जुड़ गया। बताया जाता है कि वह भी संजय राउत का करीबी है और राउत की बेटी उसकी वाइन ट्रेडिंग कंपनी में पार्टनर है। इस तरह संजय राउत का परिवार ईडी के शिकंजे में फंसता चला गया। इस मामले में संजय राउत के सहयोगी प्रवीण राउत की 9 करोड़ रुपए और संजय राउत की पत्नी वर्षा की 2 करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त हो चुकी है। जैसे इसको लेकर के और अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। रहिए न बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।